तो नमस्कार सभी दोस्तों को, आज फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम बात करते हैं इंडिया की फार्मास्यूटिकल्स कंपनी के बारे में। इंडिया की टॉप, इंडिया की फार्मास्यूटिकल कंपनी नहीं, इंडिया की टॉप फार्मास्यूटिकल्स कंपनी की बात करेंगे दोस्तों हम कि कौन सी कौन सी टॉप दस कंपनीज हैं जो हमारे इंडिया में चल रही हैं आज के टाइम में 2022-2023 के दौर में। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक जानकारी दे दूं कि आप लोग वीडियोस तो देख लेते हैं पर चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो ज़रूर करें दोस्तों। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट भी करें और हो सके तो शेयर भी करें अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो। तो दोस्तों अब हम चलिए हम आगे सबसे पहले शुरू करते हैं। हम सबसे पहले हम दोस्तों बात करेंगे नंबर वन कंपनी है, उसका नाम है सन फार्मा लिमिटेड। ठीक है दोस्तों, अब इसके बारे में हम और आपको बताते हैं सन फार्मा कंपनी के बारे में। सन फार्मा दोस्तों देश की सबसे बड़ी घरेलू दवा बनाने वाली कंपनी है, जिसके पास 1.26 करोड़ रुपए के बाजार का 8.3 फीसदी हिस्सा है। अमेरिका में यह पांचवी सबसे बड़ी कंपनी है। इसकी सताईस हज़ार करोड़ रुपए की कमाई का एक तिहाई हिस्सा अमेरिका से आता है। बीते दो सालों से इस कंपनी का प्रदर्शन फीका रहा है और निवेशकों को निराशा हुई है। तो ये थे दोस्तों सब थोड़ी सी जानकारी सन फार्मा कंपनी के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों दूसरी कंपनी के बारे में, जिसका नाम है डीविस। डीविस कंपनी की दोस्तों बात करें तो यह कंपनी डीविस लेबोरेटरीज है। Divi's lab active pharmaceuticals agro industries बनाई बनाती है। कंपनी के शेयर पिछले कुछ साल से नौ रुपये से बढ़कर पैंतीस सौ रुपये के पार पहुंच गए हैं। तो दोस्तों दूसरे नंबर पे थी हमारी डीविस कंपनी। तो आगे बात करते हैं तीसरी कंपनी के बारे में, जिसका नाम है सिप्ला। सिप्ला कंपनी की दोस्तों बात करें तो सिप्ला मुख्य रूप से हृदय रोग, गठिया, मधुमेह आदि के इलाज के लिए दवाइयाँ विकसित करती हैं। इसकी स्थापना ख्वाजा अब्दुल हमीद ने 1935 में मुंबई में the chemical industrial and pharmaceuticals laboratories के रूप में की थी। 20 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी को कंपनी का नाम बदलकर सिप्ला लिमिटेड कर दिया गया था। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम चौथी कंपनी के बारे में, doctor Reddy fourth. Doctor Reddy laboratories limited, जिसे डॉक्टर रेड्डी के नाम से ट्रेंड किया जाता है, आज भारत की औषधि कंपनी है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में डॉक्टर के डॉक्टर के अंजी रेड्डी ने की थी। इसके पूर्व डॉक्टर अंजी रेड्डी भारत सरकार के उपक्रम Indian drugs and pharmaceuticals limited में कार्यरत थे। डॉक्टर रेड्डीज अनेक प्रकार की दवाएं बनाकर देश विदेश में विपणन करती है। कंपनी के पास आज 190 से अधिक दवाएं हैं। दवाओं के निर्माण की करीब 60 सक्रिय सामग्रियां, नैदानिक उपकरण तथा सघन चिकित्सा और बायोटेक्नोलॉजी उत्पाद मौजूद हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब अब हम बात करते हैं पांचवी कंपनी के बारे में, जिसका नाम है टोरेंट फार्मास्यूटिकल्स। तो टोरेंट ग्रुप दोस्तों अहमदाबाद में स्थित एक भारतीय बहुराष्ट्रीय समूह है। यह उत्तम भाई नथालाल मेहता द्वारा स्थापित किया गया था और अब उनके बेटे सुधीर और समीर मेहता द्वारा चलाए जा रहे हैं। समूह के मुख्य व्यायाम गैस, फार्मास्यूटिकल्स और बिजली है। अब हम आगे चलते हैं दोस्तों, बात करते हैं छठी कंपनी के बारे में, जिसका नाम है औरोबिंदो।
औरबिंदो औरबिंदो फार्मास्यूटिकल्स कंपनी का कुल मूल्यांकन छब्बीस हज़ार तिरासी करोड़ है। कंपनी के एक शेयर की कीमत बी एस आई बाज़ार में आज चार सौ चौंतालीस रुपये है। अरबिंदो फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड एक भारतीय बहुराष्ट्रीय दवा निर्माण कंपनी है, जिसका मुख्यालय हैदराबाद, भारत में है। कंपनी जेनरिक फार्मास्यूटिकल्स और सक्रिय फार्मास्यूटिकल सामग्री बनाती है। कंपनी के गतिविधि के क्षेत्र में छह प्रमुख चिकित्सक और उत्पाद क्षेत्र शामिल हैं। एंटीबायोटिक, एंटी वायरल, हृदय संबंधी उत्पाद, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र उत्पाद और एंटी एलर्जी। कंपनी 125 से अधिक देशों में उन उत्पादों का विपणन करती है। तो हम दोस्तों बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं सातवीं कंपनी के बारे में, जिसका नाम है Abbott. Abbott India limited pharmaceutical क्षेत्र की कंपनी है। कंपनी का कुल मूल्यांकन मार्केट वैल्यू मतलब कि तरतालीस हज़ार चौंतालीस करोड़ है। कंपनी के एक शेयर की कीमत बीएसई बाज़ार में आज बीस हज़ार दो सौ चौबीस है। ठीक है दोस्तों, एबट लेबोरेटरीज एक अमेरिकी बहुराष्ट्रीय चिकित्सा उपकरण और स्वास्थ्य देखभाल कंपनी है, जिसका मुख्यालय एबट पार्क, एलिनोइस, संयुक्त राज्य अमेरिका में है। ज्ञात दवाओं को तैयार करने के लिए कंपनी की स्थापना 1888 में शिकागो के चिकित्सक वॉलेंस कैल्विन एबट ने की थी। आज यह चिकित्सा उपकरण, ब्रांडेड जेनरिक दवाएं और पोषण संबंधी उत्पाद बेचता है। इसने 2013 में अपने अनुसंधान आधारित फार्मास्यूटिकल्स व्यवसाय को ए बी में विभाजित कर दिया था। एबट के सीईओ ने 2015 में कहा कि कंपनी एक सदी से अधिक समय से भारत में है। 2002 में इसका नाम एबट इंडिया लिमिटेड रखा गया था। तो चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, हम एट्थ कंपनी के बारे में बात करते हैं, जिसका नाम है लुपिन। लुपिन लिमिटेड मुंबई में स्थित है। भारतीय बहुराष्ट्रीय दवा कंपनी है। यह विश्व स्तर पर राजस्व के हिसाब से सबसे बड़ी जेनरिक दवा कंपनियों में से एक है। कंपनी के प्रमुख फोकस क्षेत्रों में बाल चिकित्सा, एंटी संक्रमित, मधुमेह, अस्थमा और एंटी ट्यूबरक्लोसिस शामिल है। ट्यूबरक्लोसिस मतलब कि जिसे हम टीबी बोलते हैं आसान भाषा में, वो इन कंप ये इन इन बीमारियों की दवा दोस्तों बनाई जाती है, जैसे कि शुगर की, शुगर की, बीपी की, बच्चों की, बस काफ़ी प्रकार की दवाइयाँ इनके द्वारा बनाई जाती हैं लुपिन कंपनी द्वारा। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात करते हैं नाइन्थ कंपनी के बारे में, जायडस कैडिला के बारे में, जिसे हम कैडिला बोलते हैं। जायडस लाइफ साइंस लिमिटेड, जिसे पहले कैडिला हेल्थ केयर लिमिटेड के नाम से जाना जाता था, इसका मुख्यालय अहमदाबाद में है। यह एक भारतीय बहुराष्ट्रीय दवा कंपनी है जो मुख्य रूप से जेनरिक दवाओं के निर्माण में लगी हुई है। यह 2020 में फॉर्चून इंडिया 500 सूची में सौवें स्थान पर थी। ठीक है दोस्तों, अब हम थोड़े से इसके उत्पाद, बहुत तरह के उत्पाद बनाते हैं ये, जैसे हेपेटाइटिस सी की और इंजेक्शन वगैरह भी इनके द्वारा तैयार किए जाते हैं। काफ़ी प्रकार की दवाइयाँ दोस्तों, कैडिला काफ़ी मशहूर कंपनी है, इनके द्वारा काफ़ी प्रकार की दवाइयाँ बनाई जाती हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दसवीं दवाई के बारे में, नहीं दसवीं फार्मास्यूटिकल कंपनीज के बारे में। चलो बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों दसवीं कंपनी की बात करते हैं जिसका नाम है एबट फार्मास्यूटिकल्स। इसका मुख्यालय मुंबई में है। एल्कम लेबोरेटरीज भारत की अग्रणी वैद्यक दवा कंपनी में से एक है। कंपनी 40 से ज़्यादा देशों में परिचालन पद चिन्ह के साथ फार्मास्यूटिकल्स के विकास, निर्माण और विपणन में लगी हुई है। भारत में इसकी कई थेरेपी सेगमेंट में शानदार उपस्थिति है और शीर्ष 10 दवा कंपनियों के बीच लगातार विश्व में है। जो विश्व में तो है ही दोस्तों, ये इंडिया की टॉप फार्मास्यूटिकल्स कंपनीज की हम बात कर रहे हैं, तो इसमें ये दसवें नंबर पे तो आएगी। और वैसे ये दसवें नंबर में नहीं है, मैंने दसवें नंबर पे दोस्तों बताई है, वैसे इसका टॉप टेन में रैंक गिना जाए तो ये चौथे नंबर पे आती है। अगर हम इस कंपनी की स्थापना की बात करें दोस्तों तो उन्नीस सौ तिहत्तर में ये कंपनी इंडिया में शुरू की गई थी और इसके संस्थापक का दोस्तों नाम नाम देखें तो संप्रदा सिंह है, इनके जो इन्होंने कंपनी शुरू की थी। और इसका मेन ऑफिस मतलब कि जो मुख्य मुख्यालय है वो मुंबई महाराष्ट्र में है, इंडिया में, भारत में। और उसकी कंपनी के मुख्य लोग हैं वासुदेव नारायण सिंह, वो हैं कार्यकारी अध्यक्ष, और संदीप सिंह इसके एमडी हैं। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें दोस्तों, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपके एक लाइक करने से मुझे बहुत फ़र्क पड़ता है, मुझे मोटिवेट मुझे मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं और वीडियोस बनाऊँ कि हाँ कि लोग मेरी वीडियोस देख रहे हैं थोड़ा, भाई कि मुझे मेरी वीडियो से कुछ ना कुछ फ़र्क दिख रहा है मेरे चैनल पर कि हाँ भाई लोग वीडियोस देख रहे हैं, वीडियो लाइक हो रही है, चैनल पर सब्सक्राइबर भी आ रहे हैं थोड़े बहुत, तो मुझे मोटिवेट मिलता है कि, कि मैं हाँ मैं मोटिवेट हो जाता हूँ खुद की वीडियोस बनाने के लिए, मैं आप वीडियो रेगुलर बनाऊँगा और रेगुलर टाइम पे आपको वीडियो दे सकूँ। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को जरूर लाइक कर दें दोस्तों।